आज हम लोग जानेंगे छह ऐसे Amezing kachori tips जिसे फॉलो करके आप कचौड़ी बनाओगे तो आपकी कचौड़ी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी, कभी भी बिगड़ेगी नहीं। चलिए जानते हैं कचौड़ी टिप्स। सबसे पहले हम लोग जानेंगे जब भी आप कचौड़ी के लिए डो तैयार करते हैं तो डो को क्या करें, अच्छी तरह से गूंथ ले। डो को अच्छी तरह से गूंथने के बाद में एक सूती का कपड़ा ले, सूती के कपड़े को हल्का सा गीला कर ले और गीले कपड़े को डो के ऊपर में ढक कर कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए रखें। इससे क्या होगा, आपकी जो डो है वो बहुत ही स्मूथ बनेगी। इससे आप जब कचौड़ी बनाओगे इस डो से तो आपकी जो कचौड़ी है वो बहुत ही फूली फूली और खस्ता बनेगी। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे जब भी आप कचौड़ी के लिए स्टफिंग तैयार करते हैं बेसन की, तो बेसन की स्टफिंग तैयार करते वक्त क्या करें, थोड़ा सा जीरा और सौंफ को हल्का दरदरा कूटकर जरूर डालें। इससे क्या होगा, आपकी जो स्टफिंग है बहुत ही टेस्टी बनेगी। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे स्टफिंग के बारे में। जब भी आप बेसन की स्टफिंग बना रहे हैं तो बेसन को क्या करते हैं हम लोग भूनते हैं। तो भूनते वक्त क्या करें, जब 50% भून चुकी है उसके बाद में क्या करें, थोड़ा थोड़ा पानी डालें, हल्का हल्का, बहुत ज्यादा पानी डालने की जरूरत नहीं है, बस हल्के हाथ से पानी डालें, मतलब कि थोड़ा पानी छिड़के। उससे क्या होगा, आपके जो बेसन है वो बहुत ही अच्छी तरह से पकेगी, जिससे कि आपकी स्टफिंग खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे आप जब भी कचौड़ी के लिए डो तैयार करते हैं तो डो को क्या करें, हल्का गुनगुना पानी में इन्हें गूंथ ले। इससे क्या होगा, आपकी जो डो है उसमें गांठ नहीं पड़ेगी। अगर अक्सर आप देखते होंगे जब भी ठंडा पानी में आप कचौड़ी की डो को तैयार करते हैं या फिर कोई भी डो को तैयार करते हैं तो हल्का सा गांठ पड़ती है। तो ये इसका कारण यही है, हल्का गुनगुना पानी में आप डो को तैयार करें, इससे आपकी कचौड़ी की जो डो है वो बहुत ही स्मूथ बनेगी, अच्छी बनेगी। नेक्स्ट हम लोग जानेंगे आप जब भी कचौड़ी के लिए स्टफिंग तैयार करते हैं तो स्टफिंग को तैयार करने के बाद में इन्हें हल्का सा ठंडा होने दे। ठंडा होने के बाद में क्या करें, थोड़ा सा एक से दो टेबल स्पून के करीब चीनी जरूर डालें। इससे क्या होगा, जो स्टफिंग है उसका जो स्वाद है वो दुगुना बढ़ जाती है। नेक्स्ट और सबसे लास्ट में हम लोग जानेंगे जब भी आप कचौड़ी को तलते हैं तो तलते वक्त क्या करें, गैस का फ्लेम के तरफ बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। आप कैसे भी गैस में इन्हें नहीं तल सकते। आग, अगर आप इस तरह से तलोगे तो क्या होगा, आपकी जो कचौड़ी है ऊपर से पकेगी, अंदर से बिल्कुल भी नहीं पकेगी, खस्ता नहीं बनेगी। इस तरह ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम्स आएंगी। तो इसे तलने का सही तरीका क्या है, सबसे पहले गैस का जो फ्लेम है वो लो रखें और आपकी जो तेल है वो बहुत ज्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, बहुत ही कम गर्म होना चाहिए। कम गर्म तेल में क्या करें, कचौड़ी को डालें और पहले पांच से छह मिनट इन्हें कम गैस में ही तले। उसके बाद में क्या करें, गैस का फ्लेम मीडियम करें, मीडियम गैस में तीन से चार मिनट तले। उसके बाद में इसमें कलर आने के लिए क्या करें, सबसे लास्ट में कम से कम पांच से छह मिनट इन्हें हाई गैस में तले। अगर आपकी जो कचौड़ी का कलर है वो हल्का भूरा आ गया है, इस वक्त क्या करें, कचौड़ी को निकाल ले। इस तरह से तलने से आपकी जो कचौड़ी है वो बहुत ही अच्छी है और खस्ता बनेगी और अंदर से बिल्कुल भी पकेगी, मतलब कि बहुत ही अच्छी तरह से पकेगी। इस तरह से आप बहुत ही अच्छी कचौड़ी बनाएं। इन छोटे छोटे टिप्स को फॉलो करके आप अगर कचौड़ी बनाओगे तो आपकी कचौड़ी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी, कभी भी बिगड़ेगी नहीं। इस तरह से आप कचौड़ी बनाएं। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।